अब हम बात करते हैं स्प्रेडिंग की, कि आपका स्प्रेडिंग होता क्या है, उसके बाद हम बात करेगे स्प्रेडिंग टेक्निक की, ठीक है सबसे पहला हम बात करेगे स्प्रेडिंग है क्या, इसमें क्या चीज़ बोली गए है कि जो आपका स्प्रेडिंग है यह एक स्प्रेडिंग टेबल, कटिंग टेबल या फर विशेस रूप से डिजैन की गई सर्फेस पर आपके फैबरिक की लेंद को काटने की परकिरिया की तैयारी में लहाने जो आप प्रॉसेस करते हो, कटिंग के लिए जो आप प्रॉसेस करते हो, उसको करने की आपकी एक उसमें आने वाली एक यह process है ठीक है आप cutting जब करते हो cutting से पहले आप क्या करते हो आप अपने fabric को spread करते हो बाद में जाके आपकी cutting process आते हैं लेकिन उससे पहले तो आपका आप जब तक fabric spread ने करोगे आप cutting थोड़ी कर पाऊगे तो cutting जो है वो spreading क्या है spreading एक spreading table या फिर आपकी cutting table या फिर कोई एक visage रूप से कोई special कोई specially आप कोई design करवा रहे हो एक surface फिक है जिस पर आप क्या करते हो आप अपने fabric की length को काटने का process की तयारी करते हो उसको preparation करते हो फैबरिक cutting की आप क्या करते हो preparation करते हो ठीक है preparation में लगने की क्या है ये एक process है आपकी जो आप cutting process करते हो उसके अंदर ही आने का ये एक process है आपका spreading इसके बाद second point में क्या चीज़ बोली गई है a spread or layup is the total amount of fabric prepared for a single marker एक spread या फिर layup एक single marker के लिए तयार किये गए कपड़े की total amount of fabric मतलब आपका जो क्या होता है कि उसके total amount को ये बताता है इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि इसमें बताएगा है कि जो आपका एक spread या फिर layup को क्या बताएगा है आपका एक spread या फिर layup एक single marker के लिए जो वो तयार करता है marker के लिए prepared तयार के लिए या फिर preparing के लिए कपड़े की total amount जो आपका fabric है उसका total amount को ये यहां पर बताता है spread में consist of a single ply और multiply आप जब spread करते हो ठीक है spread में हमारी एक single ply या फिर multiple ply भी सामिल हो सकती है जब आप spreading spread करते है हमारी spreading table पे आपको वहाँ पे एक ply भी देखने के लिए मिल सकती है और आपको वहाँ पे एक के उपर एक आपको बहुत सारी multiple ply भी आपको कपड़े की वहाँ पे देखने के लिए मिल सकती है इसके बाद आपको next point है the highest sorry the height of a lay up is limited by fabric characteristic size of the order to be cut cutting method and the vertical capacity of the spreader इसमें ये जीज़ बोली गई है जो हमारा lay up की जो उचाई है जो height है वो कपड़े की characteristic पर जो हमारा cutting method है उस पर और हम बोल सकते है size of order to be cut और हमें कि हमें कितने size जो है वो cut करने इन सब पर या फिर हमारा जो vertical capacity है जो spreader की जो vertical capacity है ठीक है इन सब के दुआरा इस चीज़ को हम किया जाता है ये सब इस चीज़ के अंदर आते है ये सब किसके अंदर आते है ये सब आपके spreading के अंदर आते है कि इसमें ये चीज़ बोली गई है इसमें ये चीज़ बोली गई है कि जो आपका layup की जो height है वो कपडे की characteristic काटने की जो series है आपकी ठीक है जो आपका size है size of order to be cut कि आप जो काटने के करम के आकार कि आप कितने size में उसको cut करोगे आपके काटने की video जो आपका काटने का method है या फिर spreader की जो vertical capacity है इनके दुआरा इसको limited होती है इसके दुआरा इसको क्या किया है सिमित किया गया है ठीक है इसके बाद है आपका last point the number of ply in a spread may range from 1 से लेके 300 तक है अगर हम number of ply की बात करें ठीक है एक spread में ply की जो संक्या है वो एक से लेके 300 range के बीच में हो सकती है कि जो हम spread करते है अपनी जो spreading table पे जो हम अपने fabric को spread करते है वो एक से लेके वो आपके 300 तक का आपको उसमें ply देखने के लिए मिल सकती है spreading में ठीक है ये तो था कि हमारी जो spreading है spreading है क्या spreading जो है ये आपका process होता है जो आपके cutting प्रोस जब आप cutting करते हो ये उसी के लिए उसी को करने के लिए ये आप पहले spreading करते हो ये आप spreading table पे कर सकते हो cutting table पे कर सकते हो या फिर आप इसको किसी भी special design किया हुआ जो आपका surface है वहाँ पे आप ये process करके देख सकते हो ठीक है उसके बाद बोला गया था कि ये जो आपका spread जो आप करते हो इसमें आप single ply पर भी spread कर सकते हो इसको multiply में भी spread किया जा सकता है और इसमें आपकी जो ply होती है वो एक से लेके 300 तक की बीच की आपकी ply की संख्या होती है ठीक है ये था आपका spreading अब हम बात करते हैं कि जो आपका spreading mode है ठीक है आप उसको किस तरीके से करते हो इसमें बोला गया a spreading mode is the manner in which fabric ply are laid out for cutting इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो आपका fabric spreading mode है ठीक है ये जो आपका spreading mode है ये एक तरीका है ठीक है जिसमें कपड़े काटने के लिए कपड़े की जो परत होती है जो ply होती है फैपरिक की उसको बिचाया जाता है ठीक है ये आपका एक spreading का ये आपका एक तरीका है ठीक है जिसमें आपके कपड़े काटने के लिए कपड़े की जो परत है उसको आप बिचाते हो two fabric characteristics that determine the spreading mode are दो fabric की characteristics होती है जो आपके spreading mode को क्या करती है determine करती है जिसमें सबसे पहला है आपका the direction of fabric face आप क्या करते हो सबसे पहला आप कपड़े के चेहरे की दीशा को देखते हो कि कपड़े की जो face है ठीक है आप कपड़े के face को देखके उसको फिर रखते हो उस direction में रखते हो कि आपको आपको जो fabric है आपको किस direction में रखना है यह आपको यहाँ पर diagram में दिया गया है कि आप इसको दो तरीके से रखते हो आप अपने fabric को जहाँ पर आपका FOW जो लिखा हुआ है सबसे उपर जो यह लिखा हुआ है वो आपका fabric का face कि आपका जो fabric का जो चहरा है आप उसको देखके आपना फैब्रिक इस तरीके से रखते हो, ठीक है, सबसे पहले उसमें दिखाया गा है कि F.O.W. Facing One Way, आपका जो फैब्रिक आप उसको कैसे रखते हो, Facing One Way में रखते हो, और दूसरा जो है आपका, आप कैसे रखते हो, कि N.O.W. Napped One Way, आप उसको क्या करते हो, Napped One Way में आपने पढ़ा था हो, आप उसको Down Direction में रखते हो, ठीक है, सेकिंड इसी तरीके से आपका F.O.W. Facing One Way में रखते हो, ठीक है, N.U.D. जिसमें आपने क्या पढ़ा था, कि जो आपका Nap Up and Down, कि आप जो आपका F.O.W. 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 F. उसको same आपका जो opposite direction होती है आपका alternative size की उसको आपके opposite direction में रखा गया है same इसी तरीके से आपका last है उसको भी आपका क्या रखा गया है उसको आपका face to face direction में रखा गया है तो यह आपका spreading technique है, जिसको आप दो तरीके से करते हो, पहला है आपका कि आपके fabric की direction क्या है, दूसरा fabric का जो face आपकी उसकी direction क्या है, दूसरा जो आपके fabric की nap है, आपकी उसकी direction क्या है, आप इन दोनों को देख कि आप अपने fabric को spread करते हो, अब हम बात करते हैं कि आप लोग को जो spreading technique है जो आपका spreading mode है वो आपका कितने parts में divide है आपका spreading mode है इसको चार part में divide किया गया है सबसे पहले है आपका nap one way and face one way spreading आप क्या करते हो सबसे पहले आप उसको nap one way में और या फिर आप उसको face one way में आप उसको क्या करते हो, spread करते हो, उसके बास second है आपका nap either way and face to face spreading, second में क्या करते हो, आप उसको nap either way में या फिर आप उसको face to face उसमें आप क्या करते हो, उसको spread करते हो, थर्ड है आपका nap one way face to face spreading, आप क्या करते हो, उसको nap one way में आप उसको spread कर करते हो face to face spreading पर फोर्त है आपका नैप either way या फिर face one way spreading यह आपके चार method है चार आपकी टेक्निक है जब आप कोई भी fabric आप इस्प्रेड करते हो spreading table पर तो आप इन चार method का यूज करके आप अपना जो आपका fabric होता है इन टेक्निक से आप अपना fabric को spread करते है spreading table पर ठीक है अब हम बात करते है सबसे first one की starting से लेके चलेगे कि आपका nap one way और आपका ये face one way spreading क्या होता है इस तरह की से हम चारों के बारे में बात करेगे तो आईए start करते हैं अब हम बात करते हैं अपने सबसे पहले method की सबसे पहले mode की spreading technique में किस तरह की से वो करी जाती है इसमें सबसे पहले दिया गया है आपका nap one way and face one way spreading कि आपका nap one way और face one way spreading होती क्या है most common spreading method that can also be done manually इसमें क्या बताएगा है कि सबसे आम spreading method जिसे आप manually रूप से किया जाता है आपका जो ये nap one way और जो आपका face one way spreading जो है ये आपका सबसे ज़्यादा most common spreading method है जो आपका manually किया जाता है यह आपका हास से किया जाता है ठीक है हास से किया जाने वाला यह सबसे most common spreading method है इसके बाद हम बात करते है second point की fabric roll is keep on a roller stand and fabric end is being pulled by two spreading operator thus unwinding fabric from feeling rotating roll walking along both side of cutting table इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि कपड़े के roll को roller stand पर रखा जाता है कि जो आपका fabric roll है इसको आप किस पे रखते हो आप इसको roller stand पर आप इसको रखते हो और कपड़े के सिरे को दो फैलाने वाले operator दुआरा खीचा जाता है इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो आपका fabric का जो end है इसको आपके जो दो spreading operator है उनके दुआरा इसको खीचा जाता है इसको pull किया जाता है ठीक है उसके बाद क्या बोला गया है walking along both side of the cutting table इसमें बोला गया है कि जो काटने की मेज के दोनों किनारों पर ये चलता है जो आपका cutting table है इसके ये दोनों side पे आप इसको लेके चलते हो ठीक है इसके बाद है हमारा third point while using machine the loose end of the fabric is bring head by a catcher and machine carries the roll along table does unwinding and spreading the table is the process इसमें क्या बोला गया है कि machine का जो यूज है machine का यूज करते समय कपड़े के जो ढहिले सिरे है घीक है आपके वासीन का जब यूज करते हो जो आपके फैबरिक का जो loose end है loose end को पकड़ने वाला जो है उसको पकड़ता है जो catcher है वो आपके in loose का अन्पाकरता है और machine roll को table क मेझाई के ले जाता है तो अटाम करने मेझाई के ले जाता है एस परकिरिया में कपड़े को खोलता है और फैलता है इस doet। मतलते उस स्परेड करता है। तो इसकी से गया कि अधिया कि लाता है। कपड़े के जितने भी लूज एंड होते हैं उनको केचर के दुवारा उसको पखड़ा जाते हैं और मसीन रोल को टेबल के साथ लिया जाता है आपकी इस प्रोसेस में क्या होता है जो आपका कपड़ा होता है वो खुलता चला सलता है और उसको spread करते चली जाते हैं आपके ज एसमें यह चीज बोली गयी है की आपके फैबरीक की जितने भी परत है उनको एक ही अंड से उसको क्या किया जाता है उसको इसंसे उसने इस्टार्ट किया जाता है और था कि готов उसको वापस से आके उससे वापस से आके उसी point से उसको start करना पड़ता है जिससे उसने start किया था ठीक है आपकी इस machine में आपका जो process में यह चीज बताए गई है कि जितने भी आपकी fabric की जितनी भी परत है वो एक ही point से उसको start किया जाता है ऐसा नहीं है कि आपने उसको फैला दिया और फिर आप महाँ से वापस से उसको फैला नहीं आपने एक बर फैलाया फिर वो महाँ से cut होगी आप वापस से दूबारा से आओगे जहां से आपने start किया था और आप दूबारा से वही से उसको फैलाना start करोगी तो इस तरीके से जो आपकी machine होती है वो वापस आती है उसको फैलाके और फिर वो दुबारा से start करती है फैलाना इस तरीके से जो आपका nap one way और जो आपका face one way spreading है यह आपका चलता है जैसे कि आपका इसमें दिखाया गए है डाइग्राम में कि आपका जो फैब्रिक है फैब्रिक का जो moment है वो आपको एक ही direction में आपको दिखाया गया है तो यह था आपका nap one way और face one way spreading यह आपका manually जो है यह सबसे ज़्यादा यूज के जाने वाला आपका method है ठीक है सबसे ज़्यादा यह आपका manually यूज के जाने वाला method है इसके बाद हम बात करेंगे second method की हमारा second method nap either way and face to face spreading ठीक है अब हम इसमें क्या करते है कि इसको किस तरीके से किया जाता है आईए देखते the quickest spreading method while using spreading machine अब करते हैं कि यह आप जब आप its spreading machine का जो यूज करते हो जमेंक, यह सबसे तीज spreading मैफ़ड है यह आपका ज़्यादा को मेले क्रविश बादब प्रिजी mark जब आप इस परेडिंग मासीन का जब यूज करते हो तो आपका ये nap either way और आपका face to face spreading जो है ये सबसे तेज method है क्योंकि इसमें क्या चीज़ बताई गई है कि आप एक बर फैलाते हो ठीक है आप starting point start करते हो और फिर वही से इसको दूबारा से फैलाते लेके चले जाते हो आपका पहले method की तरह नहीं है कि आपने फैलाना start किया ठीक है फिर वहाँ से आप वापस आते हो और फिर दूबारा से नहीं आप क्या करते हो आपने फैलाया जो आपकी spreading machine ने उसने fabric को फैलाया और फिर वही से वह फैलाती भी वापस आती है आपके पहले method की तरह नहीं है कि उसने फैलाया फिर वहाँ पे रुकी fabric cut हुआ ठीक है और उसने फिर दुबारा से starting point पे आई और फिर दुबारा से फैलाना start किया ठीक है तो यह आपका जो method है यह क्या है यह spreading machine के दुआरा किया जाने वाला सबसे तेज method है सबसे जादा तेज method है जिसका नाम किया है आपका nap either way और आप बोल सकते हो face to face spreading इसके बाद है आपका second point difficult to achieve manually यह आप इसको अगर आप इसको हाथ से करोगे तो यह बहुत जादा difficult होता है आपका यह हाथ से करना बहुत जादा difficult है आपका third point है इसमें क्या चीज बोली गई है कि machine fabric roll को carry करती है जबकि end को catcher दुआरा रखा जाता है जो आपका जो fabric है उसको कौन पकड़ता है उसके जो end वो catcher के दुआरा वो पकड़े जाते है layer end पर fabric को सिर्फ fold करके या फिर दूसरे catcher दुआरा नहीं काटा जाता जो आपका फैब्रिक है इसको सिर्फ आप फोल्ड करके या फिर दूसरे कैचर दौरा आप इसको नहीं काट सकते जबकि मसीन दौरा फैब्रिक को उसके रिटन मुवमेंट के दौरान ही रखा जाता है इसमें क्या चीज बोली गई है जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जब आप अपना फैब्रिक को स्प्रेड करना इस्टार्ट करते हूँ ठीक है वो जाती है ठीक है उसके बाद वो वापस से फैलाती ही वापस आती है फिर जाती है फैलाती है और फिर वापस आती है तो इसमें यही चीज बोली गई है कि the machine carry the fabric roll while the end is bring held in place by catcher at layer end fabric is not cut जो आपका fabric है उसको cut नहीं किया जाता just fold it उसको क्या किया जाता है उसको fold किया जाता है and held by another catcher while the fabric is bring held by the machine using its return moment also यह क्या करती है जो आपकी machine यह return moment में वापस आनी start हो जाती है तो आपके इसमें यही चीज बोली गई है कि जो आपकी machine fabric roll को carry करती है ठीक है जबकि end को जो है वो catcher दुआरा रखा जाता है layer end पर fabric को सिर्फ fold करके दूसरे catcher दुआरा नहीं काटा जाता जबकि machine दुआरा fabric को उसके return moment के दोरा नहीं रखा जाता है जो आपका fabric है वो किस तरीके से उस पे spread करता है जब जो आपकी machine है वो दुबारा से return moment में आती है तो वो spread करते वे आती है यह था आपका nap either way and face to face spreading इसमें आपका जो process है वो इस तरीके से चलता है जैसे आप इस diagram में भी देख रहे हो किसमें face to face और nap either way में किस तरीके से आपका जो fabric है उसको spread किया गया है इसके बाद हम बात करते है अपना third point की इसके बाद है हमारा spreading का third mode nap one way face to face spreading इसमें क्या करते है कि जो हमारा nap है उसको one way में उसको spread करते है face to face spreading में ठीक है इसमें सबसे पहला point क्या है most time consuming method of spreading यह सबसे जादा consuming time मतलब सबसी जादा time consuming method है हमारी spreading का इससे पहले जो आपने पढ़ा था वह method आपका spreading machine के दुआरा किये जाने वाला सबसी जादा तेज method था लेकिन in aap one way face to face spreading के यह आपका सबसी जादा time consume करने वाला method है इसमें आपका सबसी जादा time लगता है ठीक है इसके बाद है आपका second point the loose end of fabric is bring held by catcher and machine carries the roll along table thus unwinding the spreading the fabric is the process इसमें क्या चीज बोली गई है कि कपड़े के जो loose end है उसको पकड़ने वाला उसको पकड़ता है जो catcher है वो उसके दौरा जो fabric है आपका fabric के जो loose end है वो catcher के दौरा उसको पकड़े जाते है और machine roll को table के साथ रखा जाता है जो आपकी machine roll है उसको किसके साथ रखा जाता है टेबल के साथ आप उसको रखते हो और इसी तरह कपड़े को खोलती है जो आपकी machine है वो क्या करती जाती है आपके कपड़े को खोलती चली जाती है और इसको इसी परकिरिया में उसको फैलाती चली जाती है इसके बाद क्या चीज बोली गई है, the layer and the fabric is bring cut, the layer and the fabric is bring cut, turnable rotate the fabric roll by 180 degree and return back to starting point without, इसमें क्या चीज बोली गई है, कि जो आपकी जो layer है, ठीक है, आपके layer के अंध में कपड़ा काटा जाता है, जो आपकी layer का end है, उसमें क्या क्या जाता है, फैबरी को काटा जाता है, turn table कपड़े के roll को 180 degree तक घुमाती है, जो आपकी turn table है, वो कपड़े के roll को क्या करते है, वो 180 degree तक उसको घुमाती है, बिना starting point के, वो वापस आ जाती है, ठीक है, इसमें क्या चीज बोली गई है, कि and return back to starting point without, बिना starting point के वो क्या करते है, वो वापस आ जाती है, ठीक है, इसमे यह चीज बोली गई है कि जो आपका जो आपके फैब्रिक के जो पर्थ है जो आपकी लेयर है फैब्रिक की उसके अंत में क्या किया जाता है आपके फैब्रिक को काटा जाता है कि आपने एक स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट किया और आप जब दूसरे पॉइंट पे तो भूहाँ पर क्या गया आपके फैब्रिक को कट कर दिया गया ठीक है उसके बाद टैनेबल रोटेट दाफ फैप्रिक रोल बाई 180 डिगरी उसके बाद जो आपका फैब्रीक जो डे टैबल है वह कपड़े के रोल को 180 डिगरी पर गुमाती है और उसके बाद बीना इस्थिति के स्थिति में वह वापस आ जाती है। इसमें क्या चीज बोली गई है कि जो आपके फैपरिक की जो लेयर है। परत के अंध मतलब जो आपके फैब्रिक की लेयर का जो end है ठीक है उस पे आपके फैब्रिक को क्या जाता है उसको काटा जाता है और जो आपके टर्न टेबल है वो आपके फैब्रिक रोल को क्या करते है वो 180 उसको rotate कर देती है और इसके बाद क्या वो लगा है कि return back to starting point without और starting point के बिना आपके starting position के वो क्या करते है वो वापस आ जाती है ठीक है तो ये चीज इसमें बोली गई है कि जो आपका फैब्रिक है उसको क्या करते है जो आपकी फैब्रिक का जो लेयर है उसको 180 डिगरी पे उसको rotate किया जाता है जो आपका फैब्रिक रोल है ठीक है और ये starting position के ये वापस आ जाती है उसके बाद क्या चीज बोली गई है कि now from the starting end the second layer is bring head face to face अब जो आपके starting point जो था अब इसमें क्या चीज बोली गई है कि आपके starting end आपके starting end से आपकी जो second layer है वो आपके face to face रखी जाती है उसको क्या करते है उसको आपने सामने उसको रखते है आपकी जो starting end है ठीक है आपकी starting end से आपकी जो second layer जो होती है उसको आपने सामने उसको face to face रखते है ठीक है आपके इसमें क्या चीज बोली गई थी कि जो आपकी fabric की जो layer है ठीक है fabric की layer को क्या करते है उसके end को हम cut कर देते हैं fabric की layer के end को cut कर दिया जाता है उसको turn table पर क्या करते है जो आपका fabric का जो roll है उसको 180 degree पर आप लोग घुमाते हो उसको rotate करते हो और बिना starting position के उसको वापस लेके आते हो ठीक है इसमें यही चीज बोली गई है कि आप क्या किया जाता है इसमें आपका जो fabric है उसको आपने start के spread करना है उसको आप पर cut नहीं करते है आप उसको 180 degree पर उसको घुमाते हो और उसको वापस लेके आते हो तो जो आपका starting point है ठीक है आपका starting end और जो आपका second layer है वो क्या जाती है एक दूसरे के आमने सामने रखी जाती है तो यह था आपका कि आपके spreading table spreading table का आपका third method nap one way face to face spreading यह आपका सबसे जादा time consuming method होता है ठीक है इसमें यह क्यों होता है क्योंकि इसमें आपके जो fabric होता है आपके fabric का जो loose end है उसको पकड़ने के लिए आप क्या करता है वो catcher के दुआरा वो पकड़ा जाता है जो आपके fabric का जो loose end उसको catcher के दुआरा वो पकड़ा जाता है और machine roll को table के साथ चलाते है जो आपका machine roll है उसको आपके table के साथ वो चलता रहता है और इसी तरह क्या करता है وہ आपके फैब्रिक को खोलता चला जाता है और इसको आपकी जो थे वह स्प्रैडिंग टेमल है उस पे वह फैलता चला जाता है यह था आपका कि यह यह वाला जो method है ये वाला method आपका सबसे जादा time consuming method होता है इसके बाद हम सब से last method ठीक है जिसका नाम है nap either way and face one way spreading कि आपका जो सबसे last method है nap either way आपने nap either way में पहले क्या चीज़ पड़ी थी कि आपका nap either way में क्या था कि जो आपका fabric है आप उसको opposite direction में करते हो आपने यह चीज़ पड़ी थी ना कि marker mode में कि आप किस तरीके से fabric को आप spread करते हो किस तरीके से उसको रखते हो same चीज़ यहाँ पर है कि nap either way and face one way spreading अब इसमें आप देखते हो आपके दो point दे हुए इसमें देखते कि क्या क्या चीज़ बोली गई है सबसे पहला point है आपका the loose end of the fabric is being held by by catcher and machine carry the roll along turn dust unwinding the spreading the fabric in the process इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो आपके जो फैबरिक के जो आपके loose end है उसको catcher के दुआर उसको पकड़ा जाता है और machine roll को table के साथ चलाते है जो आपकी machine roll है जिसमें आपका fabric रखा जाता है उसको table के साथ आप क्या करते हो चलाते हो और इसी तरह कपड़ा जो है वो आपका खोलती चली जाती है और उसको क्या करते है वो spreading table पे वो उसको फैलाती चली जाती है इसके बाद वो लगए है second point the layer and the fabric is being cut the unable rotate the fabric roll by 180 degree and start spreading the second layer from the opposite end phase one way there is no there is no dead heading heading by the machine in this spreading mode इसमें क्या चीज बोले गई है कि आपके fabric की जो layer है उसके end में आपका जो fabric है उसको काटा जाता है fabric की layer के end में आपका जो fabric है उसको काटा जाता है और आपकी turn table जो है वो कपड़े के roll को 180 degree पर घुमाती है और दूसरी जो layer है उसको आप opposite end पर आप क्या करते हो opposite end के एक तरफ आप उसको फैलाना start कर देते हो इस spreading mode में machine दुआरा कोई dead handling जो है वो नहीं होती आपका जो ये process है इसमें कोई भी dead handling नहीं करी जाती ये जो आपकी spreading mode है इसमें आपका कोई भी dead handling नहीं करी जाती तो इसमें यही चीज़ बोली गई है कि इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो आपका fabric है ठीक है आपके fabric की जो layer है layer के एक end पर आपके fabric के एक end पर क्या करती हो आप अपना fabric को cut कर देते हो fabric की layer के end पर आप fabric को cut कर देते हो और जो आपकी turn table है वो कपड़े के role को क्या करते हो वो 180 degree पर उसे घुमाती है और दूसरी layer को उसके opposite end की तरफ वो उसको फैलाना start कर दीती है और इस spreading mode में क्या होता है जो machine दुआरा machine दुआरा आपका कोई भी dead heading जो है आपको नहीं मिलता जैसे कि आप यहाँ पर इस figure में आप देख रहे हो जो आपको figure दिखाए गई है कि आपका जो fabric है आपने उसको spread किया आपका एक तरफ आपका दूसरा मतलब आपके जो fabric है वो एक दूसरे के opposite वो spread किये गए है ठीक है तो इसी तरीके से जो आपका nap either way है इसमें क्या होता है जो आपका fabric है वो आपका opposite direction में आप उसको फैलाते हो तो यह थे आपके चार method कि आप किस तरीके से आप spreading technique कर सकते हो इससे next part में हम लोग बात करेगे कि आपका symmetry और asymmetry of fabric होता है क्या है symmetry मतलब होता है कि जो fabric आपका एक जैसा होता है similar होता है आपका एक पार्ट आपके दूसरे पार्ट की exact copy होता है उसको exact reply का भी बोल सकते हो और asymmetry को होता है जो आपका एक side का fabric आपके दूसरे side के fabric से क्या होता है वो थोड़ा सा different होता है उसका design उसका texture में थोड़ा सा आपको मतलब आप बोल सकते हो थोड़ा सा difference आपको उसमें देखने के लिए मिलता है तो इसके बाद हम यही चीज़ बात करेगे कि जो आपकी symmetry of fabric और garment आपको किस तरीके से आप देखते हो Thank you